किसी भी सकारात्मक क्रांति को लाने की इच्छा प्रबल की जा सकती है। बड़े स्वप्न देखे जा सकते हैं, बड़े विचार किए जा सकते हैं, परंतु उस क्रांति को क्रियान्वित करना थोड़ा मुश्किल होता है। उस क्रांति को क्रियान्वित करने के लिए कठोर परिश्रम की आवश्यकता होती है, कठोर प्रयास की आवश्यकता होती है। यदि कठोर प्रयास और परिश्रम करने की हिम्मत तैयार हो जाए तो क्रांति की आगे बढ़ने की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं। परंतु यदि प्रबल प्रयास करने की इच्छा शक्ति तैयार न हो सकी तो केवल स्वप्न देखने से काम तो नहीं चलेगा। हम में से अधिकांश जन तो ऐसा ही करते हैं। हम बड़े बड़े बदलाव तो चाहते हैं बड़े बड़े परिवर्तन देखना तो चाहते हैं बड़ी बड़ी क्रांतियों को लाना तो चाहते हैं, पर प्रयास नहीं करना चाहते। यही हमारी चूक, यही हमारी कसर रहती है।